हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल टेग पॉइंट पर और मैं हुने तिन गुपता और आज में बात कने वाला हूँ नीट काउंसलिंग 2019 के सेड्यूल के बारे में और नीट काउंसलिंग की प्रोसेस के बारे में So guys अगर आप एक neat aspirant है तो आप इस वीडियो को complete देखें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत important है और इससे आपके सारे doubts clear हो जाएंगे So guys चले वीडियो सुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि क्या है आपका counseling का schedule और कितने rounds में आपकी counseling होगी So guys चले वीडियो सुरू करते हैं और आपको बताते हैं counseling schedule के बारे में और counseling process के बारे में So guys ये counseling schedule आप official website से download कर सकते हैं Guys official website का direct link मैंने वीडियो के description box में दे रखा है तो guys आप वहाँ पे visit करके इस counseling schedule को download कर सकते हैं Guys मैं याप आपको सारा counseling schedule explain कर देता हूँ और आपको सारी process बता देता हूँ So guys ये जो आपका counseling schedule है इसमें तीन round में counseling होगी first, second round and आपका जो एक last round होगा वो होगा mop up round So guys अगर हम बात करें first round की counseling के बारे में So guys यहाँ पे जो आपका पहला step होगा वो होगा registration and payment and choice filling So guys इसके लिए जो dates allotted हैं वो है 19 June से 24 June तक So guys यहाँ पे आपको 24 June साम 5 बजे तक आप इन तीनो steps को perform कर सकते हैं और यहाँ पे आपको payment facility जो avail कराई जा रही है वो आपको 25 June दोपहर 2 बजे तक कराई जा रही है So guys आप time के recording चलिए और अपना सारा जो payment है वो आप 25 June से पहले ही कर लिजे क्योंकि last दिन काफी server पे load हो जाएगा और आप सही से payment नहीं कर पाएंगे Guys इसके बाद आपका जो second step होगा वो होगा choice filling और locking का So guys यहाँ पे जो dates assigned है वो है 25 June till 5 प्यम So guys first round में आप choice filling और locking 25 June को सुबह 10 बजे से साम 5 बजे तक कर पाएंगे Guys इसके बाद आपके जो processing होगी seat allotment की 26 June को होगी और आपका जो allotment result है वो आपका 27 June को आएगा और आपको जो college reporting करने जाना होगा admission के लिए वो आपको 28 June से 3 July के बीच में जाना पड़ेगा So guys first round की counseling का seat allotment result आज आने के बाद आपको 6 days का समय मिलेगा जिसके थूँ आप अपना college report कर पाएंगे और वहाँ पे admission ले पाएंगे Guys अगर हम बात करें second round की counseling के बारे में तो यहाँ पे आपका जो first step होगा वो होगा registration payment and choice filling So guys अगर आप first round की counseling में appear हुए थे और आपको अगर कोई seat नहीं मिलती है तो आप second round की counseling में appear हो सकते हैं और guys यहाँ पे new candidate जो की first round की counseling में appear नहीं हुए थे वो भी यहाँ पे enroll करा सकते हैं और new registration करने के बाद second round की counseling में participate कर सकते हैं गाइस यहाँ पे जो आपका first step है यहाँ पे जो date allotted है वो है 6 जुलाई से 8 जुलाई तक आप यहाँ पे registration payment और 24 फिलिंग 6 जुलाई से 8 जुलाई के बीच में कर पाएंगे यहाँ पे आप payment 9 जुलाई तक कर सकते हैं दुबहर 12 बजे तक गाइस यहाँ पे आप 24 फिलिंग और लॉकिंग 9 जुलाई को कर सकते हैं सुबह 10 बजे से 7 पाँच बजे तक यहाँ पे जो आपकी processing होगी seat allotment की वो 10 जुलाई और 11 जुलाई को होगी so guys second round की counseling का आपका seat allotment result आएगा वो आपका 12 जुलाई को आएगा और आप reporting 13 जुलाई से 22 जुलाई के बीच में कर पाएंगे so guys यहाँ पे आपको 9 days मिलेंगे college report करने के लिए और admission लेने के लिए so guys इसके बाद आपका जो counseling का third round होगा वो एक mop up round होगा जो की central universities और deemed universities के लिए होगा यहाँ पे जो first step registration payment और 24 फिलिंग के लिए जो dates है वो 13 अगस से 15 अगस तक है और यहाँ पे आप payment 16 अगस की दुपहर 2 बज़े तक कर सकते हैं guys इसके बाद आपका जो next step होगा वो होगा 24 फिलिंग और लॉकिंग का so guys यहाँ पे आप 24 फिलिंग और लॉकिंग 16 अगस की सुबह 10 बज़े से साम 5 बज़े तक कर पाएंगे इसके बाद आपका जो processing of seat allotment आपका 17 अगस को होगा इसके बाद आपका जो allotment result है वो आपका 18 अगस को आएगा और आपकी जो reporting है वो आप 20 अगस से 26 अगस तक कर पाएंगे so guys आपको college में report करने के लिए और admission करने के लिए आपको 7 days दिये जाएंगे so guys अगर आप कोई video अच्छा लगा है तो please इसे like और share जरू करें क्योंकि guys आप जब video like करते हैं तो में motivation मिलता है आपके लिए और अच्छे videos बनाने का so guys अगर आप चाहते हैं कि मैं neat counseling पे एक more detailed video बनाओं तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं guys अगर आपके पास कोई doubt हो need counseling से related तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं आप मुझे social media पे भी connect हो सकते हैं मैंने अपने instagram profile का और facebook profile का link मैंने video के description box भी दे रखता है तो guys आप वहाँ से मुझे social media पे follow कर सकते हैं और अपनी queries को वहाँ भी मुझे से पूछ सकते हैं so guys अगर आपको यह video अच्छा लगा है तो please इसे like और share जरू करें और मेरा channel subscribe करें क्योंकि मैं आपके लिए need counseling, government jobs और education से related videos बनाता रहता हूँ so guys thanks for watching don't forget to subscribe झाल